जरा इनका हालचाल तो ले लूं। हाँ बेटा जी, आपके आईआईटी की प्रिपरेशन कैसी चल रही है? कुछ अच्छी तो नहीं चल रही चाचा जी। अच्छा, पापा को फ़ोन देना जरा। हाँ बोलिए मिश्रा जी। हाँ शर्मा जी, आप किन चक्करों में पड़ गए? इतनी मेहनत कर रहे हैं आप अपने बेटे के पीछे। आपका बच्चा कुछ पढ़ाई लिखाई करता नहीं, प्रिपरेशन उसकी कुछ हो नहीं रही है, बच्चा भी बोल रहा है कुछ नहीं हो रहा, आप भी अपनी ज़िंदगी तबाह करके बैठे हुए अपने बच्चों के पीछे। आप भी यार खुल के जियो, मौज करो। बच्चे के पीछे आपने इतना समय दिया, बच्चा आपका कुछ कर रहा है? कहाँ कुछ कर रहा है? आप भी थोड़ा खुल के मौज करो, घूमो फिरो, भाभी को भी मौज कराओ, घुमाओ फिराओ। क्या किन चक्करों पड़े? कुछ कोर्स छोटा मोटा कराओ उसे, अपनी जॉब पे कुछ छोटे मोटे फैक्ट्री में लगाओ। इतना आपने उसके पीछे मेहनत किया, कहाँ कुछ कर रहा है वो? अच्छा अच्छा, बात तो आप ठीक कह रहे हो। Hi, this is Prabhat Ranjan और आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे होंगे IIT JEE के प्रिपरेशन के दौरान स्टूडेंट्स पे आने वाले relatives, नेबर्स और friends के प्रेशर के बारे में। भैया बात इतनी सीरियस है और आप मुस्कुरा रहे हो। यार गंभीरता से लेने वाली बात हो तब तो सीरियस लिया जाए इसे। तुम बच्चे इतनी छोटी छोटी बातों पे यार सीरियस होने लगे आजकल कि मुझे relatives का प्रेशर आ रहा है, नेबर्स मुझ पे प्रेशर डाल रहे हैं, friends मेरा मजाक उड़ाते हैं प्रिपरेशन के दौरान कि यार तुमसे नहीं होगा, कहाँ तुम किन चक्करों में फंस गए। तो मुझे एक बात बताओ, तुम्हारे प्रिपरेशन का जो खर्चा आ रहा है तुम्हारे friends दे रहे हैं, तुम्हारे relatives दे रहे हैं या तुम्हारे पड़ोसी दे रहे हैं? इस तुम्हारे प्रिपरेशन के जंग जो है तुम्हारा, उसके बीच सेक्रीफाइसेस तुम्हारे friends कर रहे हैं या तुम्हारे relatives या तुम्हारे पड़ोसी? कौन है इन सब के बीच इन्वॉल्व? पूरा पूरा टाइम, पूरा पूरा ध्यान कौन दे रहा है तुम पे? तुम्हारे friends, relatives या पड़ोसी? अगर कोई तुम्हारे प्रिपरेशन में इन्वॉल्व है मनी वाइज, एफर्ट वाइज या टाइम वाइज, तो वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा फैमिली है, तुम्हारे पेरेंट्स है, तुम्हारे भाई बहन है। तो क्या उनको आपत्ति है तुम्हारे इस प्रिपरेशन से? यार बहुत बार तुम अपने friends, relatives और न जाने किन किन के बातों में आकर के बोल देते हो कि मेरा प्रिपरेशन सही नहीं चल रहा, और उस बात को सीरियस लेकर के बैठ जाते हो कि भैया मुझसे तो क्वेश्चन नहीं बन रहे, मैंने मॉक टेस्ट दिया था उसमें मुझसे पांच सवाल छूट गए, दस सवाल छूट गए, या सपोज करो आधा से ज्यादा सवाल छूट गया। पहले तुम मुझे ये बताओ कि इस चीज को तुमने बोर्ड समझ रखा है क्या कि जब तक 95% 99% नहीं लेकर के आऊंगा बात नहीं बनेगी? जेईई एडवांस में कितने नंबर लाने होते हैं? 50% नंबर। यूजुअली जो तुम्हारा कोचिंग है वो जेईई एडवांस पैटर्न पे चल रहा होता है। हाँ, कोचिंग शुरू में बेसिक जेईई मेंस लेवल के क्वेश्चन जरूर देता है, लेकिन तुम्हारे लिए वो जेईई एडवांस लेवल के ही क्वेश्चन हुए, क्योंकि उस समय पूरी तैयारी नहीं हुई है, अभी तैयारी और बाकी है। तो उस समय जो नंबर आ रहा है उसके बेसिस पे अपना प्रिपरेशन जज नहीं कर सकते।
जो वहाँ एग्ज़ाम लिया जा रहा है उसका मतलब ये नहीं है कि तुम कितने पानी में हो, तुम्हारा यही नंबर तुम्हारा रिफ्लेक्ट करेगा जेईई मेंस में, ऐसा इसका मतलब बिल्कुल नहीं है। इसका मतलब है कि तुमने इस टेस्ट में इतनी गलतियाँ की, अगले टेस्ट में इसे एनालाइज करके परफेक्ट करो, समझे? तो बोर्ड्स लेकर के मत चलो कि पाँच क्वेश्चन, दस क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन छूट गए, यार उतना जरूरत नहीं है। अभी कम क्वेश्चन हो रहे कोई दिक्कत नहीं यार, असली पेपर में भी दो साल के प्रिपरेशन को अगर पूरी ढंग से कर भी लेते हो तो असली पेपर में भी 50% क्वेश्चन भी अगर करके आ जाते हो तो अंडर 4000, अंडर 3000 रैंक आराम से आ जाएँगे। 60% अगर क्वेश्चन करके आ जाते हो तो अंडर 2000 जेईई एडवांस में रैंक आ जाता है। 2000 का मतलब अगर एक सीरियस IIT JEE एस्पिरेंट हो तो 2000 रैंक का मतलब अच्छी तरह से जानते होगे कि एक टॉप आईआईटी में टॉप की सीट तुम्हें मिल सकती है। तो बहुत बार बच्चे इन रिलेटिव से, friends से, नेबर से बातें करके डिप्रेशन में आ जाते हैं कि तुम्हारा प्रिपरेशन ढंग से नहीं चल रहा, तुमसे कुछ नहीं होगा, तुम अपने मम्मी पापा का समय पैसा सब बर्बाद कर रहे हो। यार देखो, लोगों का काम है कहना, कुछ तो लोग कहेंगे, log kya sochenge ये भी ham sochenge, तो log kya sochenge। लोगों को बात करने का बस एक मुद्दा चाहिए। अभी तुम्हारा प्रिपरेशन ढंग से नहीं चल रहा है, ये उनके लिए मुद्दा हो गया, उसके लिए वो बातें बनाएँगे। तुम्हारा प्रिपरेशन ढंग से चलता है नहीं चलता है, उन्हें कोई मतलब नहीं है, उन्हें बस बात करने के लिए टॉपिक चाहिए। यही जब तुम आईआईटी क्रैक करके सितारों की तरह चमकने लगोगे ना, जब आईआईटी एनआईटी में एडमिशन हो जाएगा, नीट की तैयारी कर रहे हो, एम्स में एडमिशन हो जाएगा, या फिर किसी भी फील्ड में हो, जब उस फील्ड में टॉप पे पहुँच जाओगे, उस फील्ड में कामयाब हो जाओगे ना, तो यही मुँह खुलेंगे फिर तुम्हारी तारीफ करने के लिए कि मेरा पड़ोसी हुआ करता था, ये मेरा रिलेटिव है, मेरा भांजा भतीजा है, ये मेरा दोस्त था। जब टॉप पे शिखर पे पहुँच जाओगे ना, तो यही लोग तुम्हारे तारीफ पे भी मुँह खोलेंगे। कहते हो ना कि मैं तो यहाँ कभी गया ही नहीं, इन लोगों को मेरे बारे में कैसे पता, कैसे पता है इन्हें? वही तुम्हारे friends, relatives, दोस्त बताते हैं तुम्हारे पीठ पीछे। जब तक संकट में हो, यही दोस्त, यही friends, यही relatives तुम्हारा पीठ पीछे मजाक बनाते हैं। जब तुम शिखर पे पहुँच जाते हो तो यही लोग तुम्हारी तारीफ भी करते हैं। अगर कोई तुम्हारा असली रिलेटिव, असली नेबर, असली दोस्त है ना, वो तुम्हें इस मुश्किल वक्त में सपोर्ट करेगा। और यार उनकी बातें, उनके तानों को तुम गाइडेंस के रूप में लेते हो कि यार इन्होंने तो कह दिया प्रिपरेशन ढंग से नहीं चल रहा, छोड़ देता हूं, कुछ नहीं होने वाला। उन्होंने आईआईटी की है क्या? जिन्होंने आईआईटी की प्रिपरेशन की है, आईआईटी एनआईटी में जिन्होंने एडमिशन लिया है, उनसे पूछो, अपने टीचर से पूछो, जिस किसी कोचिंग में भी पढ़ते हो, जो भी तुम्हारे बड़े भैया दीदी हैं आईआईटी एनआईटी में जिनका एडमिशन हो रखा है, उनसे गाइडेंस लो यार। मैं तुम्हें गाइड कर रहा हूं, कोई भी बचपन से सीख के नहीं आता है कि जेई एडवांस में ऐसे क्वेश्चन होते हैं। किसी को भी एक बार में पेन पेपर दे दो तो नहीं बनेंगे क्वेश्चन, उसे भी सीखना होता है। हाँ, किसी के सीखने की गति तेज होती है, किसी की धीरे होती है, लेकिन शुरू में सभी नासमझ होते हैं, सभी नौसिखिए होते हैं। धीरे धीरे समझ में आता है, धीरे धीरे सीखते हैं, एग्जाम आते आते तक सीखते हैं। तुम्हारे जो कोचिंग के टीचर है ना, उनसे भी सारे जेई एडवांस के क्वेश्चन नहीं बन सकते। तो यार तुम तो अभी भी प्रिपरेशन मोड में हो। जो बंदा सालों साल से पढ़ा रहा है बच्चों को, वो जब क्वेश्चन नहीं बना सकता सारे के सारे, तो तुम खुद से कैसे एक्सपेक्टेशन कर रहे हो? और जिन्होंने आईआईटी एनआईटी जैसा यार पेपर देखा तक नहीं, जिन्हें ढंग से बातें तक नहीं पता कि होता क्या है एग्जाम, उनकी गाइडेंस तुम लेने चले। तो गाइडेंस उन्हीं से लो जिन्हें उस फील्ड की समझ हो, जिन्होंने उस फील्ड में कुछ बड़ा कर रखा हो। और किसी का परवाह नहीं करना है, जब तक तुम्हारा फैमिली सपोर्ट में है तब तक अपने हक के लिए लड़ते रहो। और कभी कभार तो इतना तक हो जाएगा कि तुम बिल्कुल ही किसी नए फील्ड में चले गए, तुम्हारे फैमिली को बातें समझ ही नहीं आ रही, लेकिन तुम्हें पता है जो तुम कर रहे हो सही कर रहे हो। उस समय फैमिली से भी लड़ जाना होता है। धीरे धीरे फैमिली समझ जाएंगे, जब दिखेगा कि रिजल्ट आ रहा है फैमिली भी समझ जाएंगे। फैमिली मेंबर में से अगर कोई तुम्हें तुम्हारा रास्ता काटना चाह रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारे सक्सेस के खिलाफ है वो, इसका मतलब है कि उन्हें उस फील्ड की उतनी अच्छे से समझ नहीं, उन्हें डर लगता है कि कहीं ये फेल हो गया उस रास्ते पे। तो, तो पहले उन्हें अच्छे से समझाने की कोशिश करो। अगर वो नहीं समझते हैं तो चेक करो कि कहीं तुम ही तो गलत नहीं हो, तुमने जो पाथ चुना है वही तो गलत नहीं, क्योंकि यार हर बार तुम सही नहीं हो सकते। तो जो भी उस फील्ड की समझ रखता है उससे यार एक बार गाइडेंस ले लो, और अगर लगे कि सब सही है तो बस अपने पाथ पे लगे रहो। जब रिजल्ट्स आएंगे फैमिली को भी भरोसा होगा, फिर वो भी सपोर्ट करेंगे। कहते हैं ना, मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल, लोग आते गए कारवां बनता गया। ठीक उसी प्रकार चालू तो अकेले करोगे, लेकिन जब रिजल्ट्स आएंगे लोग धीरे धीरे खुद ब खुद तुम्हारे साथ जुड़ते चले जाएंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो यार दिल खोलकर लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, और अगर कुछ दिल की बातें, कुछ मन की बातें लिख करके बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन तुम्हारे लिए ही तो है। So thank you for watching this video. Goodbye, have a nice day, wish you all the best for future, enjoy your journey.